तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले सवाल को देखो। जनरली ये बच्चे डाउट में लेके आते हैं सवाल और उनको थोड़ा सा यहाँ पे दिक्कत होता है। मैं इसको सॉल्व कर देता हूँ अच्छे से तुम्हारे लिए, तो ये तुम्हारा डाउट जो है वो क्लियर हो जाएगा। अच्छे से समझना, ठीक ठाक सवाल है ये, क्योंकि ये आ, सिंगल स्लिट और डबल स्लिट से मिल के बना हुआ क्वेश्चन है। तो ये कहता है कि टू स्लिट्स है, डबल स्लिट में, डबल स्लिट आप पढ़े होगे तो डबल स्लिट यहाँ से स्लिट एस वन है और ये एस टू है, और ये वाली जो डी है यहाँ से कैपिटल डिस्टेंस पे परपेंडिकुलर स्क्रीन रखा हुआ है, और ये जो स्क्रीन है यहाँ से आ, कुछ कितना लैम्डा जो यूज हो रहा है वेवलेंथ वो 500 नैनोमीटर यूज हो रहा है। तो यहाँ पे जैसे सेंट्रल मैक्सिमा बनता है, फिर यहाँ से फर्स्ट मैक्सिमा बनता है डबल स्लिट में, फिर मैक्सिमा एंड सो ऑन। दो मैक्सिमा के कंजुगेटिव और मिनिमा के बीच का डिस्टेंस फ्रिंज विड्थ बीटा कहते हैं, ठीक ना। और अगर मैं डब, हाँ ये था आ, सिंगल स्लिट और ये डबल स्लिट था, तो सिंगल स्लिट में जो डिफ्रेक्शन आप पढ़े होगे तो डिफ्रेक्शन में क्या होता है, यहाँ पे एक सिंगल स्लिट होता है ए, ठीक ना, और यहाँ पे अपना सेंट्रल मैक्सिमा जिंदाबाद। तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस यहाँ से आ, कुछ ऐसे सेंट्रल मैक्सिमा होता है, ऐसा कुछ बनता है एंड सो ऑन। तो ये जो ये वाला जो साइडेड जो रीजन है ये width of the central maxima है, और ऊपर से अगर मैं इसको वाई डैश लेता हूँ तो ये नीचे से भी कितना होगा, वाई डैश है। तो पहले क्वेश्चन का कंडीशन समझो, ठीक है। तो ये कहता है ये जो पूरी विड्थ है W, this is the width W, ये आपको समझ में आ रहा है, ये विड्थ डब्ल्यू जो सेंट्रल मैक्सिमा का है। कंडीशन ये कहता है कि जो ten maxima of double slit, मतलब डबल स्लिट के दस मैक्सिमा किसमें आ रहे हैं, ठीक है, सेंट्रल मैक्सिमा के सिंगल स्लिट में आ रहे हैं। मतलब अगर ये विड्थ दस, ये विड्थ what ever जो भी होगा दस सेंटीमीटर का, चलो मान लो ऐसे तो दस सेंटीमीटर ज़्यादा, तो दस सेंटीमीटर का होगा, तो इस दस सेंटीमीटर में टेन मैक्सिमा डबल स्लिट के आ रहे हैं। तो एक मैक्सिमा जो डबल स्लिट है, ठीक है, उसकी जो विड्थ होती है वो फ्रिंज विड्थ बीटा होती है। तो टेन मैक्सिमा जो कंडीशन है, यहाँ पर जो कंडीशन ये कहता है कि जो टेन मैक्सिमा जो है डबल स्लिट, मतलब fringe width beta must be equal to width of the central maxima W. This is the equation. ये इक्वेशन यहाँ पर होल्ड हो रहा है, बात समझ में आ गया। और अगर ये इक्वेशन समझ गए तो अब बाकी सब तुम डायरेक्ट फार्मूला याद है लीनियर फ्रिंज विड्थ बीटा का और सेंट्रल मैक्सिमा का, तो ये पे रख दोगे, क्वेश्चन दो लाइन में सॉल्व हो जाएगा। लेकिन बहुत सारे बच्चों को फार्मूला याद नहीं होता है, तो इसे पिछले वाले क्वेश्चन में भी मैं कैलकुलेट किया हूँ सेंट्रल मैक्सिमा का समझ रहे ना, सेंट्रल मैक्सिमा का विड्थ ये वाला मैं कैलकुलेट किया हूँ, एक बार फिर से भी कैलकुलेट कर देता हूँ। चलो यहाँ से एक लाइट रे ले लो और ये एंगल कुछ थीटा है तो यहाँ से ले लो और ये भी एंगल कुछ थीटा होगा और यहाँ से अपना फर्स्ट मिनिमा स्टार्ट हो जाता है, फर्स्ट मिनिमा और नीचे भी फर्स्ट मिनिमा। तो फर्स्ट मिनिमा के दोनों साइड ये वाली जो है वो सेंट्रल मैक्सिमा, इसकी विड्थ डब्लू है। तो यहाँ से sine theta approximately equal to tan theta, approximation है सब बराबर होगा वाई डैश अपॉन डी, ठीक है ना, इट इज ऑल्सो यहाँ पे डी है, ठीक है, और वाई डैश ये वाली डिस्टेंस वाई डैश है। तो यहाँ से और मिनिमा का जो कंडीशन है, मिनिमा का कंडीशन, मिनिमा का कंडीशन तुम पढ़े होगे कि sine theta path difference delta x is equal to A sine theta is equal to N lambda. तो साइन थीटा की जो वैल्यू आ जाएगी वो एन लैम्डा अपान ए आ जाएगी। अब मुझे विड्थ चाहिए तो यहाँ से फर्स्ट मिनिमा के लिए, फर्स्ट मिनिमा के लिए मैं रखूँगा एन की वैल्यू कितनी रखूँ, वन। तो यहाँ से साइन थीटा की जो वैल्यू आ जाएगी वो लैम्डा अपान ए आ जाएगी, ठीक है। अब ये वाली sine theta lambda upon A और ये जो साइन थीटा, इन दोनों को अगर इक्वेट कर दोगे तो जो इन दोनों को इक्वेट करोगे तो y dash upon capital D must be equal to lambda upon A. तो यहाँ से जो वाई डैश की वैल्यू आ जाएगी lambda capital D upon small A के इक्वल आ जाएगी। तो ये यहाँ से ये वाली चीज, ठीक है। तो विड्थ जो W आ जाएगी, जो विड्थ W आ जाएगी वो टू टाइम्स वाई डैश के इक्वल आ जाएगी। तो width of the central two lambda capital D upon A. अगर ये फार्मूला याद है डायरेक्ट तो आप डायरेक्ट यूज कर सकते हो, ठीक है ना, मैं आपको मना नहीं करूंगा। बात समझ में आ गया। तो बट यह है कि बच्चों को याद नहीं होता तो एक आसान मेथड है निकालने का और वो मैं आपको डिस्कस कर दिया हूँ। अब कुछ नहीं करना है, अब इस कंडीशन, इन दोनों इक्वेशन को, इस कंडीशन को सेटिस्फाई करके सॉल्व कर लेना। ऊपर वाले इक्वेशन में रखो, यहाँ से तुम्हें दिख रहा है कितना भाई, टेन बीटा, एक मिनट यार, हाँ पेन सेलेक्ट नहीं हुआ था, सिर्फ टेक्निकल चीज़ है भाई, there are a lot of frustration and tension बहुत होता है बच्चों, बहुत मेहनत से मैं वीडियो बनाता हूँ। तो यहाँ पे तुम देखोगे ये वाली जो W है उसमें रख दोगे टेन टाइम्स, याद है formula linear width double slit Y D S C में फ्रिंज विड्थ बीटा का formula lambda capital D small D के इक्वल होता है, मस्ट बी इक्वल टू यहाँ से विड्थ डब्लू टू टाइम्स यहाँ से लैम्डा कैपिटल डी और स्मॉल ए, तो स्मॉल ए ही तो चाहिए, तो यहाँ से लैम्डा ने लैम्डा को ख़त्म कर दिया, डी ने डी को ख़त्म कर दिया, और यहाँ से जो स्मॉल ए स्लिट ये जो आ जाएगा, स्मॉल ए स्लिट की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी यहाँ से आ जाएगी डी बाई फाइव, ठीक है ना। और डी की वैल्यू यहाँ दी रखा था, यही तो पूछ रहा था, डी की वैल्यू वन मिलीमीटर दिया था और यहाँ से फाइव, वन मिलीमीटर मतलब टेन की पावर माइनस थ्री मीटर और यहाँ से फाइव, टेन की पावर माइनस थ्री मीटर मतलब ये हुआ कि ज़ीरो पॉइंट टू और इंटू टेन की पावर माइनस थ्री मीटर, मतलब zero point two millimetre is the slit. इस ऑर्डर का अगर स्लिट लोगे तो जाके ये कंडीशन सेटिस्फाई होगा। ज़ीरो पॉइंट टू मतलब ये अपना सी ऑप्शन सही बैठ जाता है। Thank you, bye bye.